Hello dosto, aaj ke is video mein main aapko बताने वाला हूँ फेसबुक अकाउंट हमेशा के लिए कैसे डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप ही अपने फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए इसके लिए आपको फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। फेसबुक ऐप को ओपन करने के बाद अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए आपको ऊपर में थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, आपको थ्री लाइन पर क्लिक कर देना है। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग एंड प्राइवेसी, आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा see more in account centre, आपको see more in account centre पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अकाउंट सेंटर का पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनल डिटेल्स, आपको पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक कर देना है। पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, आपको अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा। आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा डी एक्टिवेशन और डिलेशन, आपको डी एक्टिवेशन और डिलेशन पे क्लिक कर देना है। डी एक्टिवेशन और डिलेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका फेसबुक अकाउंट दिखाई देगा। जो आप अकाउंट को अभी आप डिलीट करने वाले हो वही अकाउंट आपको दिखाई देगा। तो जो भी आपको अकाउंट को डिलीट करना है उस अकाउंट को यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं इस अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ। फेसबुक अकाउंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा। दोस्तों, अपने फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा delete account, deleting your account is permanent. तो दोस्तों, आपको दूसरा वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। दूसरे वाले ऑप्शन में आप अपने अकाउंट को हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दूसरा वाला ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको एक रीजन सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है कि क्यों आप अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको बहुत सारा रीजन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको इनमें से कोई सा भी एक रीजन को सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ I no longer find Facebook use, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप यहाँ पे कोई सा भी ऑप्शन आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पे आपको डाल देना है। अगर दोस्तों आपको पासवर्ड याद नहीं है तो यहाँ पर आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके अपने पासवर्ड को रीसेट कर लीजिएगा, फॉरगेट कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे मैं अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पे डाल देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पे डाल दिया। पासवर्ड डालने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको कंफर्म करने के लिए बोल रहा है कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन। तो दोस्तों यहीं से आप अपने फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं। तो अकाउंट को डिलीट करने के लिए यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देना है, तो आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे फेसबुक ने आपको साफ-साफ बताया है, यहाँ पे आपको साफ-साफ यहाँ पे लिखा हुआ भी दिखाई दे रहा होगा कि आपको अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट करने के बाद आपको अपने अकाउंट को 30 दिनों तक लॉगिन नहीं करना है, यानी एक महीने तक आपको इस अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है। अगर आप इस अकाउंट को एक महीने से पहले लॉगिन कर लेते हैं तो आपका अकाउंट रिकवर हो जाएगा। अगर आपको अपने अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट करना है तो आपको एक महीने तक अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ। डिलीट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपका जो अकाउंट है, मेरा जो अकाउंट है वो दोस्तों यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट यहाँ पे डिलीट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो। तो अकाउंट को डिलीट करने के बाद आपको इस अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है, आप कोई और दूसरा अकाउंट लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन आपको उस अकाउंट को एक महीने तक लॉगिन नहीं करना है। अगर आप एक महीने तक उस अकाउंट को लॉगिन नहीं करते हैं तो आपका अकाउंट हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। दोस्तों आप इस तरीके से अपने फेसबुक अकाउंट को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।